Hi everyone, welcome back to my channel Seema creation. आज मैं आपके लिए एक प्यारा सा बॉर्डर डिज़ाइन लेके आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप किसी भी lady cardigan, बेबी sweater या बेबी फ्रॉक में अप्लाई कर सकते हैं। ये डिज़ाइन ट्वेंटी के मल्टीपल में डलेगा, plus one one stitch extra. मैं इसको लेडी टॉप में अप्लाई कर रही हूँ। इसके लिए मैं साइड में पहले फर्स्ट स्टिच हम सीधा बुनेंगे, फिर पांच फंदे उल्टे, इसके बाद अब ये डिज़ाइन अप्लाई होगा। एक सीधा धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, इसके बाद इस एक फंदे के हमने छह फंदे बनाने हैं। एक उल्टा, फिर धागा पीछे किया, फिर एक सीधा, फिर धागा अपनी तरफ किया, फिर उल्टा, धागा पीछे किया, सीधा बुना, अपनी तरफ किया, उल्टा बुना। ये हमारे पास छह फंदे हो गए। एक के हमने छह बनाए। फिर सिलाई को घुमाना है और धागे को भी अपनी तरफ करके इन छह फंदों का हमने एक फंदा बनाना है। इस तरीके से। फिर धागा इस साइड करके इसको इस सिलाई पे ले लेना है। इसके बाद फिर दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बुने, फिर अगेन इसके हमने एक फंदे के छह बनाने हैं। One, two, three, four, five and six. फिर सिलाई को घुमाया और छह फंदों का हमने एक फंदा करना है इस तरीके से। धागा अपनी तरफ करके इस वाले फंदे को इसी सिलाई पे ले लेंगे। फिर बीच में दो उल्टे, इस तरीके से हमने पाँच बबल बनाने हैं। वन, टू, फाइव हमने कंप्लीट करने हैं। अब देखिए, ये मैंने one, two, three, four, five, five bubble बना लिए हैं। इसके बाद दो उल्टे, फिर बीच में हमने तीन फंदे सीधे लेने हैं, फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बुनने हैं। इसके बाद फिर से हम पांच बबल बनाएंगे। स्टार्टिंग में मैंने पांच फंदे उल्टे लिए, फिर एक फंदा सीधा लिया, फिर एक फंदे पे छह बार धागा घुमा के हमने छः का एक करके, यानी कि यहाँ पे हमने बबल बनाने हैं। पांच बबल मैंने यहाँ पे बना लिए, फिर दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, अगेन दो फंदे उल्टे। अब इस अगले वाले फंदे पर फिर से हमने बबल बनाना है। एक सीधा, धागा अपनी तरफ करके उल्टा, फिर धागा पीछे किया, सीधा, धागा अपनी तरफ किया, उल्टा, धागा पीछे किया, सीधा, धागा अपनी तरफ किया, उल्टा। One, two, three, four, five, six. फिर सिलाई को घुमा के धागे को अपनी तरफ करके इन छह फंदों का हमने एक फंदा बनाना है। इसके बाद फिर से दो फंदे उल्टे। जब भी हम बबल बनाएंगे दो फंदे हम बीच में उल्टे लेंगे, फिर धागा पीछे करके एक फंदे के हमने इसमें छह फंदे बनाने हैं और छह का फिर हम एक फंदा कर देंगे। इस तरीके से मैं आपको अगले पांच बबल बना के दिखाती हूँ। देखिए, मैंने पांच बबल बना लिए हैं। इसके बाद दो फंदे उल्टे, फिर अगेन बीच में तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे। फिर जितने आपके प्रोजेक्ट के लिए आपको फंदे चाहिए उसमें उस हिसाब से 20-20 के मल्टीपल में आप इस तरीके से फर्स्ट रो बनाकर कंप्लीट कर लीजिए। पांच बबल बनाए, दो उल्टे, बीच में तीन सीधे, दो उल्टे, बस यही वाला पैटर्न हमने बीच में रखना है। और उसके ये देखिए फर्स्ट रो मैंने कंप्लीट कर ली है। अब सेकंड रो बैक साइड से पूरी की पूरी रो हम उल्टी बनाएंगे। सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनकर रेडी करेंगे।
इस पैटर्न में जितनी भी बैक साइड से सिलाइयाँ आएँगी वो सारी उल्टी उल्टी ही आएँगी, सारे फंदे हम उल्टे ही बुनेंगे, उनमें कोई चेंजिंग नहीं होगी। मैं सेकंड रो कंप्लीट कर लेती हूँ। अब देखिए थर्ड रो राइट साइड से स्टार्टिंग में मैंने पांच फंदे उल्टे ले लिए हैं। इसके बाद जो हमने एक फंदा सीधा लिया था इस पे हमने जाली बनानी है। धागा अपनी तरफ रखेंगे और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ किया, दो फंदे उल्टे, बबल वाला फंदा हमने सीधा बनाना है, धागा अपनी तरफ किया, अगले दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे किया, बबल वाला फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। यहाँ पे देखिए दो उल्टे एक सीधा, और जब दो बबल तक हम बुन लेंगे तो उसके बाद हमने यहाँ पे एक उल्टा करना है और जो बीच वाला बबल होगा इसमें हमने ये दो फंदे ऐसे सीधे इस सिलाई पे उठाने हैं और इस पीछे वाले फंदे को सीधा बनाना है और इन दो फंदों को इसके ऊपर से हमने गिरा देना है। जैसे हम गले का सेंटर वाला फंदा करते हैं उस तरीके से हमने यहाँ पर तीन फंदों का एक करना है। फिर धागा अपनी तरफ किया, एक उल्टा बुना, एक सीधा बुना, फिर अगेन दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। और अब यहाँ पर जो हमने तीन फंदे सीधे बुने थे, तीन फंदे हमने सीधे बुने थे, उसमें हमने सेंटर वाले फंदे पर जाली बनानी है। एक सीधा बुना, धागा अपनी तरफ किया, जाली बनाई, धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा फिर से हमने सीधा बनाना है। फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब देखिए दो बबल बुन लिए हैं, तीसरे बबल पर जब पहुंचेंगे तो यहाँ पर हमने सिर्फ एक फंदा उल्टा बुनना है और इस बबल का एक फंदा और एक एक यहाँ से लेके ये दो फंदे हम इस तरीके से सिलाई पे ले लेंगे और पीछे वाले फंदे को हम सीधा बुनेंगे और इन दो फंदों को फिर हम इस सीधे वाले फंदे के ऊपर से गिरा देंगे। इस तरीके से हम यहाँ पर तीन फंदों का एक कर देंगे। फिर एक उल्टा, दो, एक उल्टा एक सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। अब ये जो बीच में तीन फंदे सीधे आए, इसमें फिर से हमने एक फंदा सीधा लेना है और इस बीच वाले सीधे फंदे पर एक एक हमने यहाँ पर जाली बनानी है। इसी तरीके से हम थर्ड रो बना, बनकर, बनाकर कंप्लीट करेंगे। अब देखिए फोर्थ रो मैंने बैक साइड से पूरी की पूरी रो उल्टी बना ली थी। अब फिफ्थ रो में हमने स्टार्टिंग में मैंने जो मैं पांच फंदे उल्टे लेती हूँ वो बुन लिए हैं। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने एक जाली डाली थी, इस जाली को सीधा बनाना है। फिर यहाँ पे धागा अपनी साइड करके एक जाली फिर से बनानी है। फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब यहाँ देखिए, जो सेंटर वाला बबल है, इसके वाला फंदा और इसके साथ वाले फंदे को हम इस तरीके से उठाएंगे और इसके पीछे वाले फंदे को हम सीधा बना लेंगे और इन दो फंदों को इसके ऊपर से गिराएंगे। हर बार जो सीधी सिलाई आएगी उसमें सेंटर वाले बबल पे हमने तीन फंदों का एक फंदा करना है और इसके बाद फिर से आ गया एक फंदा सीधा, दो फंदे आ गए उल्टे और एक फंदा सीधा। यहाँ पे दिख जाता है कौन सा फंदा उल्टा है, कौन सा फंदा सीधा है। फिर दो फंदे उल्टे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने सीधे फंदे के इस साइड और इस साइड एक एक जाली बनाई थी। अब फिर से हमने एक फंदा सीधा लेना है, धागा अपनी तरफ किया, फिर से जाली डाली, बीच में हमारे तीन फंदे सीधे आ जाएंगे जाली वाले, फिर धागा अपनी तरफ किया और एक जाली यहाँ पे फिर से बना दी। फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। अब यहाँ पे फिर से तीन फंदों का एक करना है, दो फंदों को हमने ऐसे उठाना है, तीसरे फंदे को सीधा बुनना है और इन दो उठाए हुए फंदों को हमने इसके ऊपर से निकाल देना है इस तरीके से। बबल वाला फंदा सीधा बुना, दो फंदे हमने फिर से उल्टे बुने, फिर एक फंदा हमारा सीधा आ गया और दो फंदे उल्टे। एक बार फिर से देख लीजिए जाली कैसे डालनी है। पहला फंदा सीधा बनाना है, फिर धागा अपनी साइड करके यहाँ पे जाली बनाई, फिर बीच के जो पहले के जाली वाले फंदे थे उनको हमने सीधा ही बनाना है, फिर धागा अपनी तरफ करके यहाँ पे भी जाली बनानी है। इस तरीके से हम फिफ्थ रो बनाकर रेडी करेंगे। देखिए सिक्स्थ रो मैंने बैक साइड से सारी की सारी रो उल्टी बना ली। इस पैटर्न में जितनी भी बैक साइड से सिलाइयाँ आएंगी उनको हम उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट करेंगे। अब देखिए सेवन्थ रो, पहला फंदा स्लिप किया, फोर फंदे मैंने उल्टे बना लिए, फिर धागा पीछे किया, दो फंदे हमारे जाली से बन गए थे, इन दोनों को हमने सीधा बनाना है। फिर धागा अपनी साइड किया, जाली डाली, एक फंदा सीधा बुना, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे किया। अब देखिए यहाँ पर दो फंदे हमने ऐसे ही उतारने हैं, पीछे का एक फंदा हमने बुनना है तीसरे वाला, और इसके ऊपर से ये दो फंदे हमने गिरा देने हैं। फिर अगेन दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। इस तरह से हमारा यहाँ पे ये वाला पैटर्न बनेगा। फिर हमने दो फंदे यहाँ पर उल्टे और एक फंदा सीधा, और सीधे के साथ में जाली, बीच के सारे फंदे सीधे सीधे बनाएंगे और लास्ट में फिर से हमने धागा अपनी तरफ करके एक जाली बनानी है। इस तरीके से ये जालियां बनती जाएंगी। सेवन्थ रो पूरी इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करते हैं। अब देखिए नाइन्थ रो राइट साइड से यहाँ पे हमारे पास जाली के तीन फंदे बन गए हैं, इनको हम सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी साइड करके यहाँ पे जाली, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और एक फंदा यहाँ पे उल्टा आएगा। इन दो फंदों को हम ऐसे स्लिप करेंगे, धागा पीछे करना है और पीछे वाले फंदे को हम सीधा बुनेंगे और इन दो फंदों को इसके ऊपर से गिरा देंगे। फिर यहाँ पे एक फंदा उल्टा है और एक फंदा सीधा है। फिर दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, जाली, बीच के सारे फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करके फिर से जाली, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और एक फंदा यहाँ पे उल्टा आएगा। और इस बीच वाले सीधे फंदे के साथ हमने इस वाले फंदे को स्लिप करना है और इस वाले फंदे को हमने सीधा बनाना है और इन दो फंदों को इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। इस रो को हम इसी तरह बनाकर कंप्लीट करेंगे। अब देखिए ये हमारी लास्ट रो है। यहाँ पे मैंने one two three four five, five जालियाँ बना ली हैं। अब इस रो को आप ध्यान से देखिए। स्टार्टिंग में मैंने पांच फंदे ये उल्टे बनाने हैं, फिर जो जाली से बड़े हुए फंदे हैं वो सारे सीधे बनाने हैं। अब हमारी ये लास्ट जाली पड़ेगी और हमारा डिजाइन कंप्लीट हो जाएगा। इस सीधे फंदे के साथ हमने जाली बनानी है, दो फंदे हमने ये उल्टे बनाने हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास तीन फंदे ये सीधे दिख रहे हैं। इन दोनों फंदों को धागा पीछे करके हमने स्लिप करना है और पीछे वाले जो लास्ट वाला सीधा फंदा है इसको सीधा बुन के इन दो फंदों को इसके ऊपर से हमने ऐसे करना है। यहाँ पे हमारे सारे फंदे ये खत्म हो गए। अब ये हमारी यहाँ पे लास्ट जाली डलेगी, छः छः जालियों में ये कंप्लीट हो जाएगा। बीच में हमारे पास ये जाली के फंदे आएंगे two four six eight ten twelve and thirteen. Thirteen फंदे ये यहाँ पे सेंटर में आएंगे। इसी तरीके से आप ये रो बनाकर कंप्लीट करिए। अगर आप अपने फुल प्रोजेक्ट में यही डिज़ाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके बाद उल्टी सिलाई पूरी बैक साइड से उल्टी बुनेंगे और उसके बाद फिर से हम जैसे हमने फर्स्ट रो से स्टार्ट किया था फिर से हम वैसा ही स्टार्ट करेंगे। मैं इसमें कोई और डिज़ाइन अप्लाई करूंगी तो मैं इसको एज अ बॉर्डर ही यूज़ करूंगी। आई होप आपको डिज़ाइन अच्छा लगा होगा। अगर डिज़ाइन पसंद आए, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.